श्री कृष्णा, राधे राधे। धनवान और सुखी जीवन के लिए सावन में करे शिवपुराण के ये उपाय, भोलेनाथ की रहेगी कृपा। सावन का पवित्र महीना शुरू होने वाली है और यह महीना भगवान शिव को समर्पित है, इसलिए लोग अपने अपने तरीके आराधना और उपाय करके भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए कोशिश करते हैं। ऐसे में हम यह आपको कुछ शिव पुराण के कुछ ऐसे उपाय के बारे में बताने जा रहे हैं जिसको करने से आपको आर्थिक तंगी से मुक्ति मिल सकती है, साथ ही जीवन में सुख समृद्धि का वास हो सकता है। आइए जानते हैं शिव पुराण के उपाय के बारे में। जानने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करें। एक लाइक आपके मेरे मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए। दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। शिवलिंग पर चढ़ाए हुए अक्षत, अगर आप आर्थिक तंगी से परेशान हैं और खूब मेहनत करने के बाद आपकी आर्थिक स्थिति नहीं सुधर पा रही है तो शिव को अटूट कच्चा चावल यानी अक्षत नियमित चढ़ाने से धन की प्राप्ति हो सकती है और आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आ सकते हैं। लेकिन बस ख्याल रखें कि चावल टूटा नहीं होना चाहिए। दरिद्रता होगी दूर। अगर आपके जीवन में दरिद्रता वास हो गया है तो आपके सावन में प्रतिदिन शिवलिंग का अभिषेक मूंग से करना चाहिए। इसके लिए मूंग को रात के समय पानी में भिगो दे। इसके बाद अगले दिन भगवान शिव पर ले जाकर इसे अर्पित कर दे। ऐसा करने से जीवन में सुख समृद्धि का वास रहेगा, साथ ही दरिद्रता से मुक्त मिलेगी। आरोग्य की होगी प्राप्ति। अगर कोई सदस्य लंबे से बीमार हो रहे हैं तो उसके सावन में गाय के घी से शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति को आरोग्य की प्राप्ति होगी, साथ ही व्यक्ति बलवान और सेहतमंद होकर तमाम सुख को प्राप्त करेंगे।
मनोकामना पूर्ति के लिए शिव पुराण के अनुसार व्यक्ति को सावन प्रतिदिन 11 या 21 बेलपत्र शिवलिंग पर अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति के सभी मनोकामना पूर्ण होंगे, साथ ही व्यक्ति को सभी सुखों की प्राप्ति होगी। यही बेलपत्र अर्पित करते समय ध्यान रखें कि चंदन से बेलपत्र पर राम लिख दे। काले तिल से करे ए अभिषेक। भगवान शिव के साथ अगर आप शनिदेव का भी आशीर्वाद पा सकते हैं तो आप सावन में प्रतिदिन शिवलिंग पर जल में मिलाकर काले तिल चढ़ा सकते हैं। ऐसा करने से आपको शनिदेव के साथ भोलेनाथ की कृपा प्राप्त होगी। वीडियो फुल वॉच देखें प्लीज। धन्यवाद।